हेलो दोस्तों आप सबी का हमारे यूटूब चैनल राहूद कम्प्यूटर से में स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पैन कार्ड को आधार कार्ड से कैसे लिंक करना है उसका क्या प्रोसेस है सारा प्रोसेस हम इस वीडियो में बताएंगे तो दोस्तों आप अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से जल्द से जल्द लिंक करा लें आने था दोस्तों आपका जो पैन कार्ड है वह डिसेबल यानि बंद कर दिया जाएगा तो दोस्तों आपको जो pen card से सुभिता मिलते है उसे भी बंद कर दिया जाएगा तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से बाले दोस्तों आप सभी से एक छोटी से request है हमारे YouTube चैनल पर नए हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रू दबा दिजिए चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों आप अपने ब्राउजर में e-filling टाइप करके सच कर दिजिएगा उसके बाद दोस्तों first link जो है उसे open कर लिजिएगा तो दोस्तों कुछ इस तरीकी से e-filling की website open हो जाएगी उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं link आधार का option दिया गया है तो दोस्तों आप उस पर click किजिएगा तो दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आपके pen card में जो नाम है और आपके आधार card में जो नाम है और date आप बढ़ते दोनों same होना चाहिए तभी दोस्तों आपका pen card जो है आधार से link होगा उसके बाद दोस्तों आप wallet के option पर click करके continue to pay पर click करेंगे तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपका e-pay tax card next page जो है open हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर अपने pen card का number फिर से यहाँ पर fill करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर confirm pen का option दिया गया है दोस्तों आपका जो pen का number है आप यहाँ पर दूबारा अपना pen number fill कर दिजेगा उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं mobile number का option दिया गया है तो दोस्तों आपके पास जो भी mobile number है आप उस mobile number को यहाँ पर fill कर दिजेगा उसके बाद दुस्तों कांटीन्यू के ओफ़न पर क्लिक करेंगे तो दुस्तों आपके मोबाइल नमबर पर OTP भेज दिया गया है जो 14 मिनिट के लिए आपका बैद रहेगा दुस्तों आपके मोबाइल नमबर पर जब OTP आ जाएगा दुस्तों आप यहाँ पर OTP को फिल कर दिजेगा उसके बाद दुस्तों कांटीन्यू के ओफ़न पर क्लिक कर देंगे आपका पैर नमबर और नम जो है मैच हो जाएगा उसके बाद दुस्तों आप यहाँ पर कांटीन्यू के ओफ़न पर क्लिक कर दिजेगा तो दूस्तो यहां पर 3 off-fun दिया गया है तो दूस्तो आपको यहां पर 1st वाले off-fun को चूच कर लेना है assignment year जो है आप यहां पर चूच कर लिजेगा दर्स receive चूच करके continue पर click कर दिजेगा तो दूस्तो आप यहां पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर 1000 रुपए पे करना है दोस्तों आप यहाँ पर continue के option पर click करके आप जिस भी bank से अपना payment करना चाहते हैं उस bank को आप यहाँ पर select कर लेंगे उसके बाद दुस्तों continue के option पर click करेंगे तो दुस्तों कुछ इस तरीके से next page open हो जाएगा तो दुस्तों आप यहाँ पर pay now पर click करेंगे तो दुस्तों कुछ इस तरीके से term and condition का option open हो जाएगा तो दुस्तों आप यहाँ पर check mark लगा करके submit to bank पर click कर देंगे तो दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो payment method है वहाँ open हो चुका है तो दोस्तो इस प्रकार से आप अपना payment successfully कर लीजिएगा तो दोस्तो आपका जब payment successfully हो जाएगा तो दोस्तो आप यहाँ पर download के option पर click करेंगे तो दोस्तो आपको income tax department की तरफ से एक receipt मिलेगी तो दोस्तो आप इसे print out कर लीजिएगा